Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं रितिका और आज हम बनाएंगे Chilli flakes. तो इसे हम मार्केट से ख़रीद कर लाते हैं क्योंकि ये बहुत सारे स्नैक्स में हमें ऊपर से डालकर पसंद होती हैं। तो आज हम इसे घर में ही बना लेंगे। तो इसके लिए हम ले लेंगे सूखी लाल मिर्च और इसके डंठल को हम अलग कर लेंगे। इसे हम अच्छी तरह से साफ़ कर लेंगे। तो ये देखिए, मैंने इसे साफ़ कर लिया है। इसके सारे डंठल को मैंने अलग कर दिया है और अब हम इसे धूप में सुखा लेंगे। या आपके पास टाइम नहीं है धूप में सुखाने का या धूप नहीं है तो इसे हम कढ़ाई या तवे में भी सेंक सकते हैं। इसे हम रोस्ट कर लेंगे कढ़ाई में और मीडियम फ्लेम पर ही हमें इसे रोस्ट करना है। फ्लेम को हाई बिल्कुल नहीं करना है क्योंकि बहुत जल्दी ही जल जाते हैं, तो फ्लेम को हमें मीडियम ही रखना है। और ये पहले कढ़ाई में आपको दिखेंगे कि ये थोड़े से सॉफ्ट हो रहे हैं और जैसे ही ये क्रिस्पी होने लगेंगे तो तुरंत हमें गैस ऑफ कर देनी है और हम किसी बर्तन में निकाल लेंगे इसे प्लेट में और थोड़ी देर के लिए ठंडा होने देंगे, उसके बाद ही हम इसे पीसेंगे। तो ये हमारी मिर्ची सारी ठंडी हो चुकी है और अब हम इसे ग्राइंडर में डालकर पीस लेंगे। और आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा दो तीन बूंद सरसों का तेल डाल सकते हैं पीसते समय, ताकि ये उड़े नहीं। और अगर नहीं डालना चाहते हैं तो कोई बात नहीं है, ढक्कन को थोड़ी देर बाद आप खोलें। और तो क्योंकि तुरंत ही ढक्कन खोलने पर ये उड़ने लगते हैं तो हमारी नाक और आंखों में भी लग जाते हैं। और ये लीजिए, हमारे Chilli flakes बनकर रेडी हो गए हैं। और आप इसे किसी भी एयर टाइट कंटेनर में भरकर रख लीजिए और जब भी आपको यूज़ करना हो तो आप इसे निकाल लीजिए। और बहुत सारी रेसिपीज़ में इसे हम ऊपर से डालते हैं, पकौड़ों वगैरह में भी ये ऊपर से अच्छे लगते हैं। मान लीजिए आपको बच्चों के लिए भी बनाने हैं तो आप कम तीखा बनाइए और ऊपर से अपने लिए ये Chilli flakes डाल लीजिए, चाट मसाला डाल लीजिए, तो ये पकौड़ों में बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। और अगर ये रेसिपी Chilli flakes हमारे आपको पसंद आए हैं तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।